आज हमारे पास H P का प्रोफेशनल laptop है two in one three sixty, जो हमारा touch laptop होता है H P Spectre X three sixty and presently Intel twelfth generation full boom पे है। इसके अंदर हमारे को Intel Core i seven twelfth generation processor मिल जाता है एंड ऊपर से sixteen G B RAM, oled display. तो ये हमारा मल्टीपर्पज laptop है, डे टू डे टास्क करने हो, फोटोशॉप चलाना हो, इलस्ट्रेटर वगैरह के लिए चाहिए हो। अब सब कुछ इंट्रो में बता दूंगा क्या, डब्बा खोलते हैं और सब कुछ जानते हैं इसके बारे में। यहाँ पे हमारा कुछ इस तरीके का बॉक्स आ जाता है, यहाँ पे H P की ब्रांडिंग सी हो रखी है इसके ऊपर। यहाँ पे एक और निकल जाता है छोटा सा बॉक्स एंड यहाँ पे हमारे को एक और डब्बा मिल जाता है। ओ कैरिंग पाउच, भाई क्वालिटी तो इसकी बढ़िया लग रही है। यहाँ पे ये लेदर है या रैक्सीन है पता नहीं, बट यस बढ़िया लग रहा है। और यहाँ पे यहाँ पे वेलक्रो स्ट्रैप मिल जाएगी आपको, तो इसके अंदर laptop कैरी कर सकते हो। यहाँ पे आता है हमारा व्हाइट कलर का बॉक्स जिसके अंदर है हमारी मशीनरी, और ये खुल नहीं रहा है। ओ, ओ भाई ये निकल गया हमारा laptop. और भाई ये थर्टीन इंचेस का छोटा सा laptop है, क्या बढ़िया लग रहा है। और क्या क्या है यहाँ पे हमारी ये डॉक्यूमेंटेशन वगैरह मिल जाएगी इसके अंदर से। एक हमारे को चार्जर मिल जाता है, सिक्सटी फाइव what का चार्जर मिल जाएगा। एंड यहाँ पे ओके एक type C to H D M I वाली डॉक मिल जाएगी, एक पावर कॉर्ड मिल जाएगी, और यहाँ पे हमारे को स्टाइलस भी मिल जाता है इसके अंदर। कुछ इस तरीके का आपको स्टाइलस मिल जाएगा इसके अंदर। और ये आ जाता है हमारा फाइनली laptop. ओ भाई क्या ही प्यारा लग रहा है यार। और ये हमारा पूरा थ्री सिक्सटी तक टर्न कर सकते हो आप। अब Intel twelfth generation क्यों, आपको परफॉर्मेंस हाइब्रिड आर्किटेक्चर मिल जाता है, पी कोर्स ई कोर्स आपको पता होगा, Intel थ्रेड डायरेक्टर आपको मिल जाएगा, वाईफाई सिक्स ई का सपोर्ट मिल जाएगा, थंडरबोल्ट फोर का सपोर्ट मिल जाता है, टू मेनी फीचर्स। और एक इंपॉर्टेंट बात, इस festive season में तुम में से बहुत लोग laptop खरीदोगे, खरीदने वाले होंगे या जिन्होंने खरीद लिया होगा, उनके लिए एक छोटी सी इंफॉर्मेशन है। लाइक अगर आप laptop खरीदते हो ना तो जनरेशन खास देख लेना। जैसे अभी मैंने ट्वेल्थ जनरेशन के बारे में आपको बताया, तो ट्वेल्थ जनरेशन लेटेस्ट चल रही है इस टाइम पे। अब i seven का मतलब ये नहीं कि आप टेंथ जनरेशन इलेवंथ उठा लो, कुछ भी नाइन्थ उठा लो, आपको कोई भी चिपका दे भैया i seven है सस्ते मिल जाएगा ऐसा करके, ऐसा नहीं है। जनरेशन मैटर करती है and higher is better, like जितना ज्यादा नंबर जनरेशन में उतनी बेटर। तो शुरुआत कर ले सबसे पहले स्पेसिफिकेशन से। इसके अंदर मिलता है i seven twelve generation twelve fifty five U processor, जो हमारा टेन कोर ट्वेल्व थ्रेड्स वाला है, two P cores and eight E cores. और ये हमारा Intel evo सर्टिफाइड है। evo क्या भी आगे बताता हूं आपको। Intel Iris Xe onboard graphics आपको मिल जाएगा, sixteen G B L P D D R four X RAM मिल जाएगी, four two six six megahertz clock speed वाली। और ये हमारी ऑनबोर्ड रैम है, अपग्रेड का कोई ऑप्शन नहीं है। वन टीबी की P C I gen four S S D मिल जाती है, रीड एंड राइट स्पीड आपके सामने, and WiFi six and Bluetooth version five point two आपको इसके अंदर मिल जाएगा। एंड ये एम एस ऑफिस तो मिलना ही है ऑब्वियसली भाई, प्रोफेशनल सीरीज का laptop है तो वो तो जरूरी है। अब Intel evo के बारे में आपको बता रहा था, Intel evo का ठप्पा लगने के लिए ना कुछ थोड़ी बहुत कंडीशंस होती है laptop की जिसमें वो आना चाहिए, तभी वो स्टिकर लगता है इसके ऊपर। जैसे अगर ट्वेल्थ जनरेशन की बात करें तो वाईफाई सिक्स ई होना बहुत जरूरी है, थंडरबोल्ट फोर का पोर्ट होना बहुत जरूरी है, नाइन प्लस आवर्स का बैटरी बैकअप होना बहुत जरूरी है, और तो और जो स्क्रीन वेक टाइम होता है हमारा वो एक सेकंड होना चाहिए। लाइक हम जैसे लिड ओपन करते हैं स्लीप laptop की, तो एक सेकंड के अंदर अंदर आपकी स्क्रीन वेकअप हो जानी चाहिए। तो कुछ ऐसी कंडीशंस होती है Intel evo में आने के लिए जो वो laptop पार करेगा उस पर डप्पा लग जाएगा। स्पेशल बातचीत। यहाँ पे हमारे को तेरह पॉइंट पाँच इंच का laptop मिल जाता है, प्रॉपर मेटल बिल्ड में, टॉप लिड भी आपको मेटल की मिल जाएगी और काफी स्टर्डी बिल्ड है इसकी। और इंटीरियर भी यहाँ पे हमारे को मेटल का मिल जाएगा। एंड भाई जो लुक है ना laptop की बहुत प्यारी है। यहाँ पे जो साइड्स वगैरह है ना, ऐसे कुछ कर्वी सी साइड है और यहाँ पे कुछ ऐसे अगर देखोगे तो यहाँ पे थोड़े से शार्प एजेस भी मिल जाएंगे। तो जो लुक एंड डिजाइन है इस laptop का काफी यूनिक सा बनाया उन्होंने। और जैसे आप नीचे की तरफ से देखोगे यहाँ पे कटआउट्स बने हुए हैं यहाँ पे, तो ये भी काफी मतलब इंटरेस्टिंग सी लुक दे रहे हैं। और इन कटआउट्स पे इन्होंने पोर्ट्स दे रखे हैं यहाँ पे, जैसे टाइप सी पोर्ट है और दूसरे कटआउट पे यहाँ पे हेडफोन जैक है। और यहाँ पे राइट साइड में हमारे को मैग्नेट मिल जाती है, तो अगर आपको अपनी स्टाइलस अटैच करनी है तो कुछ इस तरीके से आप अटैच कर सकते हो ऑन the go travel वगैरह करने के लिए। और इसके यहाँ पे स्टाइलस में आपको टाइप सी पोर्ट मिल जाएगा स्टाइलस की चार्जिंग के लिए। और यहाँ पे हमारे को मिनी साइज का कीबोर्ड मिल जाता है। कीबोर्ड की फील बहुत प्रीमियम है, यूज करने में मतलब काफी सही लगता है। और जो हमारा कीबोर्ड है वो सिंगल कलर बैकलाइट कीबोर्ड है, व्हाइट कलर की लाइट मिल जाती है इसके अंदर। और यहाँ पे फुली क्लिकेबल ट्रैक पैड मिल जाएगा। ट्रैक पैड का साइज बहुत बढ़िया है और प्रीमियम और स्टर्डी लगता है। इसका कीबोर्ड और ट्रैक पैड है ना, लगता है मतलब महंगा laptop यूज कर रहे हो। और यहाँ पे हमारे को एक फिंगरप्रिंट भी मिल जाएगा और फिंगरप्रिंट भाई काफी फास्ट है, इंस्टेंट जैसे आप फिंगर लगाओगे एकदम laptop फुल लॉगिन। और ये वाला जो हमारा laptop है इसकी starting one lakh fifteen thousand से हो जाती है, i five से शुरुआत हो जाती है, i five twelve generation. उसके बाद i seven में डिफरेंट डिफरेंट वेरिएंट है, सबके लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप चेकआउट कर सकते हो। और इस laptop का जो वेट है वो हमारे को one point three K Gs approx मिल जाता है। पोर्ट्स के मामले में लेफ्ट साइड में आपको हेडफोन माइक जैक का कॉम्बो मिल जाएगा इस कॉर्नर में, और यहाँ पे U S B three point two gen two वाला पोर्ट मिल जाएगा जो हमारा टेन जी बी पी एस वाला होता है। और देख रहे हो यहाँ पे इन्होंने कुछ इस तरीके का जुगाड़ किया हुआ है इसको स्लिम बनाने के लिए। और दूसरी तरफ हमारे को दो टाइप सी पोर्ट मिल जाते हैं, दोनों के दोनों थंडरबोल्ट फोर वाले पोर्ट है, और एक यहाँ पे micro S D card reader slot मिल जाएगा। और इस laptop की भाई डिस्प्ले तेरह पॉइंट पाँच इंचेस की edge to edge Corning Gorilla Glass display आपको मिल जाएगी। बेजल काफी कम है इसके डिस्प्ले के। और ये हमारी थ्री के टू के डिस्प्ले है। अब तुम कहोगे थ्री के टू के क्या है, three thousand into two thousand इसका रेजोल्यूशन है। oled display आपको इसके अंदर मिलते हैं, फुल touch स्क्रीन डिस्प्ले मिल जाएगी मल्टी touch सपोर्ट के साथ, hundred percent S R G B वाली डिस्प्ले, कलर्स बहुत तगड़े हैं इसके अंदर। एंड जो इसकी डिस्प्ले है तो ग्लॉसी वाली बट नॉन रिफ्लेक्टिव वाली है, मतलब आप देख रहे हो ना जैसे इसमें लाइट भी पड़ रही है उसकी लाइट का कलर थोड़ा सा डिफरेंट आ रहा है। मतलब अगर आप नॉर्मल यूज करोगे ना, पीछे अगर कुछ रिफ्लेक्शन वगैरह आ रही होगी वो आपके कंटेंट पे इतना मतलब डिफरेंस नहीं डालेगी। और ये हमारी थ्री सिक्सटी डिग्रीज पे रोटेट हो जाती है, तो फुल आप इसको tablet मोड में यूज कर सकते हो विद स्टाइलस। फुल आपको एडिटिंग वगैरह करनी हो या on the go day to day task करने हो और स्टाइलस के साथ आपको कुछ डॉक्यूमेंट साइन करना कुछ भी है, एकदम प्रीमियम वाला हिसाब किताब है। यहाँ पे आपको डेडिकेटेड दो बटन मिल जाएंगे स्टाइलस के ऊपर, और स्टाइलस भाई अच्छी खासी बिल्ड की स्टाइलस है, हैवी ड्यूटी वाली। एंड ये हमारी प्रेशर सेंसिटिव वाली स्टाइलस है, तो जिस तरीके की आप अगर आप राइटिंग करते हो आप आराम से लिखोगे तो उस तरीके से डिटेक्ट करेगा, ज्यादा प्रेशर से करोगे तो वो आपका सिनेरियो चेंज हो जाता है। एंड यूज के सिनेरियो वही है, अगर आप फोटोशॉप वगैरह चलाते हो, आप ग्राफिक्स डिजाइनर हो तो उसमें काफी हद तक ये काम आ जाएगी। एंड नॉर्मली tablet मोड पे भी अगर आप यूज कर रहे हो तो उसमें भी एक सिग्नेचर वगैरह करने हो कुछ भी है, वो तो पर्सन टू पर्सन वेरी कर रहा है कि आप स्टाइलस कहाँ यूज करते हो। और जो स्टाइलस की लेटेंसी है कहीं मैं मेंशन तो नहीं करी बट मैंने नोटिस नहीं करी, लेटेंसी वगैरह मतलब अच्छी मिल जाती है, यूज करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और इस laptop के अंदर हमें तगड़े तगड़े ए आई एनेबल्ड फीचर्स मिलते हैं, जैसे इन बैग डिटेक्शन। तो अगर आपका laptop tablet मोड पे है और आपने डायरेक्टली बैग में रख दिया तो वो ऑटोमेटिकली लॉक हो जाता है। एक इसके अंदर privacy alert and automatic lock, ऊपर आपको कैमरा का बटन मिलता है अगर आप कैमरा यूज कर रहे हो अपना और इंस्टेंटली आपको उसको बंद करना है तो जस्ट बटन दबाओगे आपका कैमरा भी बंद हो जाएगा। और H P quick drop and H P duet, H P quick drop वही है, आपका फोन आप कनेक्ट कर लोगे अपने laptop के साथ और कोई भी ड्रैग एंड ड्रॉप इमेजेस वगैरह करनी हो ऑन the go आप कर सकते हो। उसके बाद एक HP डुएट ऑप्शन मिलता है आपको। HP डुएट ऑप्शन में आप किसी भी एक और डिवाइस को एज अ सेकेंडरी मॉनिटर की तरह यूज कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल कोई आपका एंड्रॉइड है, आपका आईपैड है या इवन आपका विंडोज डिवाइस है। Screen distance and time reminders आपको मिल जाएंगे, कितना आप काम कर रहे हो, कितनी देर तक काम कर रहे हो, ज्यादा तो नहीं हो गया, कम तो नहीं रह गया, तो वो सारे भी इसके अंदर आपको मिल जाएंगे। और भाई प्रोफेशनल laptop है तो प्रोफेशनल्स इसको यूज करेंगे like for meetings and everything. इसके अंदर एक HP का ग्लैम कैम मिलता है। पहले आप वेबकैम टेस्ट देखो, फिर आपको ग्लैम कैम फीचर्स दिखाता हूँ। ये है इसका वेबकैम टेस्ट और माइक का टेस्ट, कुछ ऐसी क्वालिटी मिलेगी। फाइव मेगापिक्सल का I R sensor camera आपको इसके अंदर मिलेगा विद बैकग्राउंड नॉइज कैंसिलेशन। तो कुछ ऐसी माइक की क्वालिटी और ऐसी कैमरा क्वालिटी मिलेगी। बताना कमेंट सेक्शन में कैसी लगी। और ये आ जाता है HP ग्लैम कैम। यहाँ पे ये आपको HP कमांड सेंटर मिल जाएगा। और एक चीज देखिए अभी आपने कैसे जूम इन जूम आउट कर रहा है। इसके अंदर ऑटो फ्रेमिंग हमारे को यहाँ पे मिल जाती है। ऑटो फ्रेमिंग फीचर से क्या होता है कि जैसे जैसे हम कैमरा के हिसाब से मूवमेंट करेंगे ये ऑटोमेटिकली फ्रेम कर लेगा। जैसे अभी जूम मार लिया इसने। Then यहाँ पे लाइटिंग करेक्शन मिल जाती है, अगर आपके लो लाइटिंग में आप काम कर रहे हो तो अच्छी लाइटिंग कर देगा। Then यहाँ पे अपीयरेंस फिल्टर मिलता है, आप यहाँ पे थोड़ा बहुत मतलब अपने आप को ब्यूटीफाई कर सकते हो, एकदम समझ रहे हो ना। एंड यहाँ पे बैटरी बैकअप के बारे में तो बात करके मतलब कुछ फायदा नहीं है क्योंकि intel evo प्लेटफॉर्म वाला laptop है। नाइन प्लस आवर्स का बैकअप आपको मिलेगा मिलेगा बट उसका केस सिनेरियो आपको बता दूं, कीबोर्ड बैकलाइट ऑफ और स्क्रीन ब्राइटनेस थोड़ी सी कम। उसके अंदर आप नाइन प्लस आवर्स में आप बेसिक यूसेज में यूट्यूब वगैरह चलाओ, कुछ भी चलाओ, डे टू डे टास्क करो, आप मल्टीटास्किंग करो, कोई दिक्कत नहीं होगी। बैटरी बैकअप बहुत जबरदस्त है। एंड यहीं पे अगर परफॉर्मेंस की बात करते हैं, सिनेबेंच आर ट्वेंटी थ्री के स्कोर्स आपने सामने देख सकते हो। मल्टी कोर स्कोर हमारा eight two double seven and single core one five eight five. और क्रॉस मार्क के टेस्ट आपके सामने, वीडियो पॉज करके देख लेना। एंड पीसी मार्क टेन में भी हमारे को फाइव थाउजेंड प्लस का स्कोर मिल जाता है जो कि सही है। एंड गीक बेंच फाइव के भी स्कोर्स आप देख सकते हो। अब रियल लाइफ सिनेरियो बताऊं, जो इस laptop को मैंने यूज करके देखा, मैंने इसके ऊपर फोटोशॉप चला के देखा था, बढ़िया परफॉर्मेंस दे देता है, कोई दिक्कत नहीं होगी। और स्टाइलस के साथ मैं इतना अच्छे से यूज नहीं कर पाया because मुझे आदत नहीं है, बट येस स्टाइलस काम आ जाएगा आपके फोटोशॉप में। एंड इस laptop में डे टू डे टास्क करने हो, मल्टीटास्किंग के मामले में जितने मर्जी टैब खोल लो। मैंने क्रोम के अंदर दुनिया भर के टैब खोल दिए, उसके बाद अलग अलग सॉफ्टवेयर खोल दिए, जो भी जैसे हमारा एमएस ऑफिस हो गया, जैसे पावर पॉइंट, एक्सेल, वर्ड, उसके बाद अलग अलग एप्लीकेशन खोल दी, कहीं से कहीं तक भी ये लैग नहीं हुआ, एकदम मक्खन चल रहा था laptop. और तो और बैटरी पे, चार्जिंग पे भी नहीं था, तो मल्टीटास्किंग में भी कोई दिक्कत नहीं होने वाली। और अगर कोई वीडियो एडिटर अगर सोच रहा है तो मैंने इसके ऊपर एडिटिंग करके देखी थी, फोर के सिक्सटी की फुटेज यहाँ पे थोड़ी सी आपकी लैग करेगी। फोर के सिक्सटी की एडिटिंग आप इसके ऊपर इतनी स्मूथ नहीं कर सकते। हाँ एक दो लेयर वाली आप कर लोगे, काम चला देगा, but ten eighty P level की आप किसी भी लेवल की वीडियो एडिटिंग कर लो, टेन एट्टी पी लेवल मैंने चला के देखा, बढ़िया एक्सपीरियंस यहाँ पे हमारे को दे रहा था। एंड अगर कोई स्टूडेंट देख रहा है कॉलेज वगैरह का, या जिनका बजट तगड़ा है, मतलब थोड़ी रजवाड़े हिसाब किताब वाले हैं, तो कोडिंग वगैरह भी आप इसके अंदर कर सकते हो। और बात आती है मल्टीमीडिया की। मल्टीमीडिया के मामले में भाई बहुत सही फील है क्योंकि इसकी डिस्प्ले बहुत तगड़ी है। आपको मूवीज वगैरह देखनी है, मल्टीमीडिया कंज्यूम करना है, क्या ही आई प्लीजिंग आपका मतलब एक्सपीरियंस रहेगा इसके साथ। एंड ऊपर से tablet मोड पे चला जाता है तो आपको लेट वेट के वीडियो देखनी हो, आराम से कैसे ट्रैवल वगैरह कर रहे हो, तो यहाँ पे ओवरऑल laptop का एक्सपीरियंस मतलब मल्टीमीडिया के मामले में बढ़िया रहता है। और वैसे तो ये लैपटॉप्स गेमिंग के लिए होते नहीं है, बट मैंने वैलोरेंट और जी टी ए फाइव इसके अंदर ट्राई करके देखा था। और यहाँ पे हम वैलोरेंट को जो टेस्ट कर रहे हैं वो टेन एटी पी पे कर रहे हैं। वैसे थ्री के टू के डिस्प्ले, बट मैंने टेन एटी पी कर दिया था क्योंकि ई जी पी यू वगैरह नहीं है ना, और लो सेटिंग्स पे यहाँ पे हम टेस्ट कर रहे हैं। और जैसे कि वैलोरेंट हमारा सीपीयू सेंट्रिक गेम है, लाइक जीपीयू बहुत कम ही चलता है, सारा का सारा सीपीयू पे चलता है। यहाँ पे हमारे को one forty one fifty plus F P S मिल रहा है, जो कि काफी सही है। तो अगर आपको नॉर्मल कैजुअल गेमिंग करनी है तो i seven पे आप आराम से वो भी कर सकते हो, कोई ऐसी दिक्कत नहीं है। और हाँ, साथ में एक चीज क्लियर कर दूं, सिक्सटी हर्ट्ज वाली डिस्प्ले है तो आप कहोगे भाई हंड्रेड प्लस एफ पी एस आ रहे हैं, सिक्सटी प्लस आ रहे हैं, तो ये कैसे पॉसिबल है? बेसिकली ये एफ पी एस वो है जो आपका सीपीयू या फिर जीपीयू मतलब आउटपुट दे सकता है, लेकिन आप इस laptop पे खेलोगे तो सिक्सटी हर्ट्ज वाला एक्सपीरियंस मिलेगा। और यहाँ पे हमने जी टी ए फाइव भी टेस्ट करा, ये भी हमने टेन एटी पी पे ही टेस्ट किया था, और सेटिंग्स हमारी वही थी, very high, high, medium, normal, जो हमारी बेसिक सेटिंग उठा लेता है i seven के हिसाब से, जो you series वाला है। एंड उसके अंदर भी हमारे को सिक्सटी प्लस एफ पी एस आराम से मिल रहे थे। कैजुअल गेमिंग आपको करनी हो, कभी कभार मन कर जाए खेलने का, तो इसका सीपीयू इतना कैपेबल तो है कि कैजुअल गेमिंग तो आपको कराई देगा। तो बस ये था इसका पूरा review H P Spectre X three sixty. और ये वाला जो वेरिएंट हमारे पास है ये one lakh thirty thousand approx का है। एंड इन लैपटॉप्स के लिए ना मतलब ऐसा कोई कंक्लूजन नहीं होता, मतलब ये जिनका बजट होता है वो परचेज करते हैं। आपको यूज के सिनेरियो मैंने आपको बता दिया कि हाँ किस किस टाइप के लोगों के लिए है। आप वर्किंग प्रोफेशनल हो, आप बिजनेस क्लास के बंदे हो, आपको हल्का laptop चाहिए, एकदम फुल एक हाथ से कैरी करो, थ्री सिक्सटी tablet मोड, छोटा सा laptop है थर्टीन पॉइंट फाइव इंचेस का, डिस्प्ले बहुत बढ़िया है and the battery backup is also good. तो उसके हिसाब से आप जज कर सकते हो डेफिनेटली। अगर आपको ये laptop चाहिए तभी आप इस पॉइंट तक पहुंचे होंगे ना। एंड इस सबके बाद Intel evo certified laptop आपको मिलता है, और intel evo के फायदे जैसे कि वाईफाई सिक्स ई का सपोर्ट, थंडरबोल्ट पोर्ट का सपोर्ट और बाकी सारी चीजें मैं वीडियो के शुरू में ऑलरेडी बता ही चुका हूं। तो लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, बाय करना हो वहां से बाय कर सकते हो। आपको कैसा लगा laptop या इसके साथ का कोई और laptop आप चाहते हो review या फिर आपको यूज कर रहे हो, वो मेरे को कमेंट सेक्शन में बता देना। एंड पसंद आई वीडियो तो लाइक मारो, ज्यादा पसंद आई तो कमेंट करके बता दो यार कुछ बढ़िया सा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, अब तक के लिए बाय।